Hello and welcome to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी आंवला का murabba बनाने की बहुत ही सिंपल, बहुत इजी और इफ़ेक्टिव recipe, जिसको फॉलो करके आपका murabba ख़राब भी नहीं होगा। और आप शुरू में क्या करें, आधा किलो आंवले ही लें। तो ये आंवलों को सबसे पहले हमने पानी डाल करके 10 मिनट के लिए बॉईल करना है। पहले आप अच्छे से इनको वॉश कर लें, जो मिट्टी वगैरह है वो हट जाएगी, और इनको बॉईल करने के लिए रख लें। 10 मिनट से कम ही आप बॉईल करें तो ज़्यादा अच्छा है, 10 मिनट से ज़्यादा ना करें, 7-8 मिनट तक भी चलेगा। हमारा मेन पर्पज़ ये है कि आंवले हमारे स्टरलाइज़ हो जाएं, उन पे कोई डर्ट या जर्म्स हों वो सारे मर जाएं और थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। बस ज़्यादा हमने उनको सॉफ्ट नहीं करना है। और जैसे ही लगे कि सॉफ्ट हो गए, आप फोर्क से देख लें और हटा दें गैस से, गंदा पानी जो भी है उसको निकाल लें। और फिर नेक्स्ट काम जो हमने करना है वो ये है कि हमने एक एक करके आंवला की सारी फांकें हैं इनको हमने अलग करना है और जो गुठलियाँ हैं वो सारे हम निकाल लेंगे। तो कई तरीके से लोग आंवला का murabba बनाते हैं, गुठलियों के सहित भी बनाते हैं। वो बड़ा लंबा प्रोसीजर हो जाता है फ्रेंड्स। बाज़ार में हमें दुकानों पे वैसा ही मिलता है गुठली वाला। तो मैं जिस तरीके से बनाती हूँ मैं वही तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मुझे ये मेथड बहुत इजी लगता है। लगभग 2 चम्मच से कम मैंने डाला है सेंधा नमक, एक बड़ा चम्मच मैं डाल दे रही हूँ जीरा का पाउडर, ये 1 चम्मच मैंने डाला है अमचूर का पाउडर। और अमचूर मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि बच्चे इसको एज़ कैंडी भी खाना पसंद करते हैं। तो आप इसको एज़ कैंडी भी बच्चों को बोल के ऐसा दे सकते हैं, या इसको आप आंवले का murabba भी कह सकते हैं। 5 चम्मच मैं अभी मिला रही हूँ चीनी के, इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी और उसके बाद फिर मैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से 5 चम्मच और चीनी डालूँगी। तो ये आपके स्वाद पे डिपेंड करता है। मैंने जो murabba बनाना है वो मैं थोड़ा सा ड्राई रखूँगी, जैसे कि हमें बाज़ार में मिलता है बहुत सारे चाशनी में डूबा हुआ होता है, मैं वैसा नहीं बनाती हूँ, वो फिर बच्चे खाते भी नहीं हैं। और टिफ़िन में पैक करना हो तो भी थोड़ी चिपचिपा सा हो जाता है। तो इसको आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, amla candy भी कह सकते हैं, amla murabba भी कह सकते हैं, या मीठा आंवला का अचार भी कह सकते हैं। लेकिन मेन पर्पज़ यही है कि हमें कुछ ना कुछ करके अपने फैमिली मेम्बर्स को ज़्यादा से ज़्यादा विटामिन सी देना चाहिए। और मैं इस मेथड से बनाती हूँ तो कभी भी मेरा आंवला जो है ख़राब नहीं होता है। टोटल हमने 10 चम्मच चीनी डाली है। अभी किचन के टॉवल से इसको मैं कवर कर दूँगी और इसको मैं छत पे रख दूँगी तेज़ धूप में, कड़कती हुई धूप में। इस तरीके से नीचे मैंने एक प्लेट रख दी है, उस पर डोंगा रख के मैंने इसको किचन टॉवल से कवर कर दिया है।
और इससे क्या होगा कि हमारे जो आंवले हैं, इनको हमने बॉईल किया, इनके अंदर जितना भी पानी है, नमक भी हमने ऐड करा है, चीनी भी ऐड करी है तो सारा पानी जो है डोंगे में ही रिलीज़ हो जाएगा। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए आधा किलो आंवले हैं और फर्स्ट डे है ये, कितना सारा पानी यहाँ से निकला है। तो हमने क्या करना है, इस पानी को डिस्कार्ड नहीं करना है क्योंकि इसमें सारे के सारे मसाले डले हुए हैं। और आप चाहें तो काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं और भी जो आप कुछ ऐड करना चाहें, गरम मसाला वगैरह वो भी डाल दें। मैंने कोई भी मिर्च मसाला ऐड नहीं किया है क्योंकि फिर बच्चे खाते नहीं हैं। तो रोज़ सुबह को मैं धूप में इस बाउल को रख देती हूँ। आज चौथा दिन है, मैंने मंडे को शुरू किया था, यानी आज थर्सडे है। रोज़ धूप में रखती हूँ और शाम को मैं हटा लेती हूँ। इसी के साथ ही मैंने दाल की बड़ियाँ भी बनाई थी, वो भी मैं रोज़ धूप में रख देती हूँ। सुबह को इकट्ठे ही सारे को चीज़ों को और फिर शाम को हटा लेती हूँ। एंड ये देखें आंवला का murabba है ना, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। इसके अंदर जितना भी पानी था, पाँच दिन के बाद ये पानी ऑलमोस्ट सूख चुका है और हमारे जो आंवले हैं काफ़ी अच्छे से तैयार भी हो गए हैं और इनके अंदर सारे मसालों का टेस्ट भी आ गया, बड़े चटपटे से हैं। खट्टे ऑलरेडी हैं, तो हल्की सी मैंने चीनी डाली है और अमचूर भी डाला है और अब जीरा भी डाला है, तो बहुत अच्छा चटपटा सा टेस्ट आ रहा है। ये देखिए फाइनली छः दिन के बाद हमारा जो आंवले का murabba है अच्छे से बन के तैयार हो गया है। धीरे धीरे ये धूप में पका, ख़राब होने का कोई रिस्क भी नहीं है। फिर मैंने लास्ट डे यानी संडे को सातवें दिन शीशी में भर के कुछ तो अपने फैमिली मेम्बर्स को खाने को दिया, उनको बहुत अच्छा लगा। और फिर जस्ट एज प्रिकॉशनरी मेजर इसको मैंने धूप में रख दिया है। और ये वैसे ज़्यादा दिन चलना नहीं है, ख़त्म ही कर देंगे क्योंकि काफ़ी स्वाद भी बना है। होप करती हूँ ये recipe आपको पसंद आई होगी। इसके साथ ही मैंने ये दाल की बहुत सारी बड़ियाँ बनाई हैं, ये भी बच्चे बड़े शौक़ से खा लेते हैं। वैसे उनको बोलो कि दाल खा लो तो उनके पास बहुत बहाने होते हैं। यही रीज़न होता है कि फिर प्रोटीन की कमी हो जाती है। सब्ज़ियाँ भी बच्चे खाना नहीं पसंद करते हैं। तो आप ये काम करें, इन गर्मियों में दाल की बड़ियाँ भी तैयार कर लें और इनको पुलाव में आलू के साथ बना के खिलाएं। Thank you so much for watching. Take care and goodbye.